अभी हम बालोद जिला के एक अभ्यर्थी से हम उनके बारे में क्वेश्चन कर प्रश्न पूछते हैं कि उनकी भर्ती के विषय में आ, वो क्या बोलना चाहते हैं और उनसे उनकी मंशा क्या है और सरकार की मंशा को हम लोग यहाँ व्यक्त करवाने चाह रहे हैं कि ये दानवेंद्र सर हैं। आप सर शिक्षक भर्ती के बारे में बताइए कि आज तक शासन प्रशासन ने इनकी अपनी मांगों को साकार किया है कि आपको झूठे वादे कर रही है?
जी नमस्कार। सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि 9 मार्च 2019 को वैकेंसी आई थी। तेईस साल के बाद वैकेंसी आने से हम लोग बहुत हर्षित थे, लेकिन उसके बाद हमने बड़ी खुशी से फॉर्म भरा। फॉर्म में बढ़िया एग्ज़ाम दिलाया। चौदह जुलाई को, चौदह जुलाई 2019 को इसमें एग्ज़ाम हुआ और अक्टूबर में, एक अक्टूबर को रिजल्ट आया। नवंबर में हमारा सत्यापन का कार्य भी संपन्न हो गया। उसके बाद व्याख्याता का पात्र पात्र लिस्ट भी जारी हो जाने के बाद से लेकर आज लगभग आठ महीने होने जा रहे हैं और हम बहुत प्रताड़ित हो चुके हैं, है ना। प्रतिदिन हमें नौकरी के इंतज़ार करते करते कि अब अब आदेश निकलेगा, अब आदेश निकलेगा, इस तरह से तो आज आठ महीने हो गए हैं और कोरोना का संकट का हवाला दिया जाता है, जबकि कोरोना जो है सारी चीज़ कोरोना काल में किया जा रहा है।
जैसे कि ऐसे चल रहा है कि जिला स्तर में सब अभ्यर्थी लोग अपने अपने स्तर पर ज्ञापन सौंप रहे हैं, तो आपने भी कहीं ज्ञापन वगैरह सौंपे हैं?
जी, हमने पूरे छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ स्तर पर प्रत्येक नेता मंत्रियों को हमने ज्ञापन सौंप लिया है। उसके अलावा पूरे ऑफिसर वर्ग को भी हमने कई बार ज्ञापन दे दिया है, लेकिन प्रशासन की तरफ से कोई भी आवाज़ अभी तक नहीं आई है। प्रशासन एकदम चुप्पी साधे बैठा है।
जैसे कि सुनने में आ रहा है कि मुख्यमंत्री साहब मिलने से इनकार कर रहे हैं, इनके बारे में आप क्या बोलना चाहते हैं?
जी, मुख्यमंत्री से भी हमने कई बार अपॉइंटमेंट लेने लेने का प्रयास किया, लेकिन शिक्षक भर्ती का नाम सुनते ही वो अपॉइंटमेंट को कैंसिल कर देते हैं।
अच्छा।
तो क्या हम इसीलिए सरकार को बनाए थे कि हमारी आवाज़ को नहीं सुनेंगे वो? यही इसीलिए बनाए थे, इसी यही दिन का इंतज़ार था क्या?
जैसे कि अभी और पता चला है कि आप लोग जैसे बालोद जिला में कलेक्टर महोदय को धरना प्रदर्शन, शांति धरना प्रदर्शन के लिए ज्ञापन सौंपे थे, उनका क्या हुआ?
उनके लिए भी हमको परमिशन नहीं मिला। हम शांतिपूर्ण तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए कई बार उसको मैंने अवगत कराने का भी प्रयास किया। अभी अभी उसको ज्ञापन दिया गया था, चौबीस तारीख को ज्ञापन दिया गया था, अट्ठाईस तारीख को धरना प्रदर्शन करने के लिए, लेकिन उसका भी स्वीकृति नहीं दिया जा रहा है। मतलब हम शांतिपूर्ण ढंग से अपनी बातों को नहीं रख पा रहे हैं, ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य की बात है।